नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं GO vlogs और मैं हूं आपके साथ भास्करानंद डोभाल। एक फीमेल हथेली हमारे पास है, महिला हैं, उनकी हथेली है और उनके कुछ सवाल भी हैं कि अभी तक जो है काफ़ी गरीबी देखी है, लेकिन अब विदेश जाकर बहुत सारा धन कमाना चाहती हूँ और एक अमीर व्यक्ति होना चाहती हूँ। अब हथेली में क्या है, भिन्न तो है हथेली, क्या है क्या नहीं है, ये हथेली देख के पता चलेगा। सबसे पहले आपकी कलाई पे चलते हैं। देखिएगा कलाई में जो आपकी ये सबसे ऊपर वाली रेखा है ना, ये सबसे सुंदर और स्पष्ट दिखाई दे रही है। और मणिबंध में जो ये सबसे ऊपर वाली रेखा होती है, जिसे कहते हैं हम स्वास्थ्य की रेखा, जो रेखा आपके स्वास्थ्य के बारे में, आपके आरोग्य के बारे में, आपके तंदुरुस्ती के बारे में बता रही है, यही रेखा सबसे महत्वपूर्ण रेखा होती है। इसी रेखा के ऊपर निर्भर करता है कि बाकी की हाथ की रेखाएं आपकी कितनी प्रबल हैं और उनका क्या प्रभाव आपके जीवन पे पड़ रहा है। ये रेखा आपकी स्पष्ट है, सुंदर है, गहरी है, सीधी रेखा बनी हुई है, बहुत उत्तम रेखा है, ये बहुत ही उत्तम रेखा है। और ये पहली मणिबंध की रेखा साफ सुथरी होती है ना, तो ऐसा जातक स्वास्थ्य के मामले में, तंदुरुस्ती के मामले में, आरोग्य के मामले में अव्वल होते हैं। मतलब आपका स्वास्थ्य काफ़ी अव्वल रहने वाला है, काफ़ी सुंदर रहने वाला है। आपका स्वास्थ्य सुदृढ़ होगा और काफ़ी आकर्षण वाला व्यक्तित्व आपका रहने वाला है। और ये रेखा जितनी साफ सुथरी होती है हथेली में, और जीवन की रेखा भी आपकी सुंदर स्पष्ट आके और यहाँ पे इस पे ही मिलती हुई आगे बढ़ रही है, बिल्कुल इसी पे मिलके आगे बढ़ती हुई दिख, दिख रही है। समझ लीजिएगा ये सोने पे सुहागा है। बहुत कम बीमार होंगे आने वाले समय में। और आपकी मृत्यु देखो, सबकी मृत्यु होनी है, स्वाभाविक होगी, न तो किसी एक्सीडेंट के कारण, न किसी बीमारी के कारण, किसी के कारण नहीं होगी, स्वाभाविक मृत्यु होगी। और समझ लीजिएगा ये निश्चित है आप सौ साल क्रॉस करके और भी ऊपर जिएंगे, अच्छे खासी अवस्था में जिएंगे, क्योंकि जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी वैसे वैसे आपके शरीर का जो हार्मोनल सिस्टम है वो बढ़िया होता जाएगा और आपका स्वास्थ्य अति उत्तमता की ओर जाएगा। शरीर के सारे ऑर्गन्स, सारे बॉडी पार्ट्स इतने अच्छे और इतने सॉलिड होते जाएंगे, साथ ही साथ आप पूरे जीवन भर अनुशासित भी रहेंगे।
यहाँ पे दिखाई दे रहा है। लेकिन यहाँ पे मणिबंध जितना उत्तम होना चाहिए था उतना उत्तम नहीं है, लेकिन समय के साथ साथ होता जाएगा। ये जितना उत्तम, जितना खूबसूरत होता जाएगा, आपका सिक्स सेंस भी बहुत अच्छा रहेगा। ये आपकी मणिबंध की पहली लकीर और जीवन की रेखा इस पे मिल रही है, ये चीजें यहाँ पे बता रही है। दूसरी चीज देख लीजिएगा, इसके साथ साथ एक कंडीशन और बन रही है। यहाँ पे आपके जो दोनों गुरु हैं ना, ये जो इंडेक्स फिंगर है इसके नीचे जो आचार्य बृहस्पति जी हैं, देवताओं के जो गुरु हैं, और ये अंगूठा है इसके नीचे जो शुक्र जी हैं, दोनों ये बलाबल स्थिति में हैं। गुरु और शुक्र बली है। ऐसे में व्यक्ति का चेहरा देखकर ही कोई भी उसकी तरफ आकर्षित हो जाता है, ऐसा चेहरा ये आपका बना रहे हैं दोनों गुरु बैठ के। मुस्कान जबरदस्त रहेगी और औरों को अपनी तरफ आकर्षित करने वाला व्यक्तित्व करने वाला चेहरा आपका रहेगा, आपकी पर्सनालिटी ऐसी रहने वाली है। देखिए, जब गुरु और शुक्र हथेली में बलाबल के साथ हो और हथेली की रंगत भी इतनी खूबसूरत हो, तो ऐसा व्यक्ति निर्मल हृदय का होता है, प्रेमी भी होंगे। ये भी यहाँ पे आपकी हथेली कहती हुई यहाँ पे नजर आ रही है। और एक खूबसूरत चीज और दिखाई दे रही है आपकी हथेली में, फिर आपके सवालों का जवाब भी देता हूं मैं। पहले मणिबंध पे चले जाता है, उस खूबसूरत पे चीज पे बाद में जाते हैं। यहाँ पे दूसरी रेखा है, इस रेखा को संपत्ति की रेखा कहते हैं। ये भाग्य रेखा से संबंध रखती है, जो आपकी ये भाग्य रेखा जारी है, जो एकाएक जो है हृदय रेखा पे मिल रही है, आगे नहीं बढ़ रही है, ठीक है ना। ये संपत्ति की रेखा है। कहीं ना कहीं आपका अंगूठा का सेकंड पोरवा और आपकी करियर और धन की रेखा और आपकी सेकंड वाली मणिबंध की रेखा आपको एक चीज कह रही है कि सावधानी रखें। जल्दबाजी में और भावनाओं के वशीभूत होकर करियर और धन के मामले में डिसीजन न लें, निर्णय न लें। निर्णयों के कारण आप अपना नुकसान कर सकते हैं। बड़ा सोच समझकर आप अपनी जीवन काल में निर्णय लें। और देखिएगा, जीवन काल के जिस प्रकार से ये चंद्रमा से प्रभाव लिए हुए है, जीवन काल के 45वें वर्ष से भाग्योदय की स्थिति आपकी आएगी और अभी कम से कम 18 महीने तक विदेश के योग नहीं बन पा रहे हैं। अगर जाएंगे तो थोड़ा बहुत आपको परेशानी रहेगी, क्योंकि आपका चंद्रमा जो मन का कारक है, चंद्रमा जो धर्म का क्षेत्र है, चंद्रमा जिससे यात्राएँ देखी जाती हैं, वो कमज़ोर स्थिति में है तो अभी यात्रा का या तो मौका नहीं मिलेगा और या तो अगर मिलेगा भी तो परेशानियाँ खड़ी हो जाएँगी, या तो आपका चीज़ें रिजेक्ट हो जाएँगी, या जाएँगे तो आप परेशानी में फंस जाएँगे। तो तकरीबन 18 महीने तक, मानी दो साल तक आप बहुत ज़्यादा इस और ध्यान मत दीजिएगा। हाँ, अगर छः से आठ महीने के अंदर आपका चंद्रमा ठीक हो जाता है, आप भगवान शंकर की इतनी भक्ति कर लेती हैं और कुछ क्रियाएँ दूँगा मैं भगवान शिव से संबंधित, अगर वो कर लेती हैं और कुछ चंद्रमा का उपाय कर लेती हैं, छः से आठ महीने के अंदर ये अपना स्थान में आ जाता है तो विदेश के योग बन जाएँगे, लेकिन अभी नहीं है। हाँ, भाग्योदय आपका पैंतालीसवें वर्ष से होगा। ऐसे लोगों का शुरुआती दौर थोड़ा सा पीड़ादायी रहता है, घर परिवार का भी सुख थोड़ा कम ऐसे लोगों को मिलता ही मिलता है, लेकिन जीवन काल के छियालीसवें वर्ष से निश्चित तौर पे बहुत अच्छा समय आपके जीवन में आ रहा है और बहुत ही सुंदर समय आपके जीवन में आता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पे जो है तीसरी रेखा देखते हैं, आपकी मणिबंध की तीसरी रेखा क्या कह रही है। बहुत सुंदर रेखाएँ, गजब की रेखाएँ हैं। तीसरी रेखा अभी पूर्ण नहीं हुई है, ये स्पष्ट और सुंदर होगी तभी जीवन में जो है ये सुख प्रदान करेगी। इसको सुख की रेखा कहते हैं। ये व्यक्ति के स्वास्थ्य, धन और ऐश्वर्य भोगने का सुख प्रदान करती है, इसीलिए इसे सुख रेखा कहते हैं। स्वास्थ्य ठीक होगा, अति उत्तम होगा, ये है। संपत्ति भी पैंतालीसवें वर्ष के बाद बहुत सुंदर, बहुत धनाढ्य व्यक्तित्व रहेगा, धन अच्छा खासा आएगा। उसके बाद निर्भर करेगा आपका जो है सुख रेखा कैसी है। अगर सुख रेखा स्पष्ट हो जाती है तो निश्चित रूप से मान लीजिएगा कि आप अपने स्वास्थ्य का, अपने धन का और ऐश्वर्य का सुख भोगेंगे, सुख का भोग करेंगे, ये आपकी हथेली बता रही है। अब यहाँ पे एक चीज बहुत अच्छा देखें, देखिएगा जब पैंतालीसवें वर्ष से भाग्योदय की स्थिति आ रही है तब क्या हो रहा है। यहाँ आप देखेंगे आपकी ये जीवन की रेखा है, आपकी ये मस्तिष्क की रेखा है, यहाँ पे एक रेखा आके इनको जोड़ रही है और एक त्रिभुज बना रही है, बहुत अच्छा धन का त्रिभुज, त्रिकोण इसे कहते हैं। ये धन रेखा है आपकी हथेली में। ऐसी रेखा होने का मतलब है कि आने वाले छियालीसवें वर्ष से, 46 ईयर से आप एक से नहीं कई स्रोतों से धन कमाएँगे और धनाढ्य व्यक्तित्व आपका धीरे-धीरे आने लगेगा और अच्छा खासा धन आप अपने जीवन में अर्जन कर लेंगे। ये आपकी हथेली में जो है धन का त्रिभुज बता रही है। दूसरी बात देखिएगा, यहाँ पे एक चीज और है, अब इसी का एक पार्ट ले लीजिएगा, आपकी मस्तिष्क रेखा देखिएगा यहाँ पे, ये इस प्रकार से मस्तिष्क रेखा जारी है और एक यहाँ पे मिल रही है, दो भागों में विभक्त हो रही है अंत में। और जिस व्यक्ति की जो है अंत में भाग्य मस्तिष्क रेखा द्विमोहाकार होती है ना, तो ऐसा जातक एक नहीं बल्कि कई क्षेत्रों से अर्थोपार्जन करने का प्रयास करता है। और जब कोई किसी चीज़ के प्रयास करता है ना तो सफल भी होता है, ये निश्चित है। तो एक से ज़्यादा स्रोतों से धन का आगमन होगा और अच्छा खासा धन आप कमाएंगे, विदेश से कमाएंगे, ये निश्चित है। विदेश में भी जाएंगे, लेकिन अभी विदेश के कोई भी योग नहीं बन रहे हैं और व्यापार के ही योग आपके ज़्यादा बनते हुए यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। अब दूसरी चीज़ देखें क्या है, यहाँ पे सुंदर चीज़ यहाँ पे दिखाई दे रही है आपकी। अब यहाँ पे देखिएगा, आपकी मस्तिष्क रेखा से एक रेखा निकलकर सूर्य की ओर जाती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है और यहाँ पे से भी एक रेखा निकलकर मस्तिष्क रेखा से ही सूर्य रेखा की तरफ, सूर्य पर्वत की तरफ यहाँ पे चलती हुई दिखाई दे रही है। इसका मतलब है आप बहुत ज़्यादा मेहनती हैं, आप बुद्धिजीवी हैं और ऐसा व्यक्ति कभी हृदय वाला होता है। लेखन के गुण भी ऐसे व्यक्ति के अंदर आते हैं और अपने दिमाग के बदौलत, अपने विवेक के बदौलत समाज में मान, पद, प्रतिष्ठा पाएंगे और पाने वाले भी होंगे, ये भी आपकी हथेली यहाँ पे बता रही है। और उससे भी बड़ी चीज़ जो भविष्य के लिए बहुत सुंदर दिखाई दे रही है, यहाँ पे आप ध्यान से देखेंगे जो आपके ऊर्ध्व चंद्र है ना, यहाँ से एक रेखा निकलती हुई प्रतीत हो रही है और ये सीधा सीधा इस प्रकार से जाती हुई दिखाई दे रही है। कहाँ पे जा रही है? यहाँ पे सूर्य पर्वत पे जा रही है। ये भी बहुत सुंदर है। ये रेखा अगर स्पष्ट रूप में आती है, जितनी ये स्पष्ट होगी, उन्नत होगी, इस बात का द्योतक है कि आप अपने देश में नहीं वरन विदेश तक अपनी कीर्ति फैलाने वाले हैं। आपकी कीर्ति जो है, आपका यश इसी देश में नहीं परंतु विदेश तक कीर्ति फैलने वाली है और जातक का सम्मान बढ़ने वाला है, ये कह रहा है। ऐसा कार्य कर सकता है व्यक्ति कि जिसके कारण अपने ही देश में नहीं बल्कि विदेश में जो है इसकी कीर्ति फैलने वाली है, ऐसा काम करेगा ये जातक। ये यहाँ पे कह रहा है आपकी जो है जो सूर्य की रेखा है। लेकिन यहाँ पे थोड़ी देखिएगा, जहाँ पे ये कर रहे हैं, यहाँ पे एक तो कट का हिसाब बन रहा है और सूर्य अभी आपका क्या है, डाउन स्थिति में है। तो ये वर्तमान समय को बता रहा है कि वर्तमान समय में आपके प्रयास सफल नहीं हो पा रहे हैं। सब कुछ तैयार हो जाता है, लेकिन जब फाइनल होने बैठ जाता है तब उसमें अड़चन आ जाती है, वो काम रद्द हो जाता है। दूसरी बात, आप जितनी मेहनत कर रहे हैं, जितना परिश्रम कर रहे हैं, न तो आपके मेहनत का न आपके परिश्रम का पूरा श्रेय क्रेडिट मिल रहा है, बल्कि जो आपके अंदर योग्यता है, जो आपके अंदर क्वालिटी है, उस तरह से चीज़ें उभर कर भी नहीं आ पा रही हैं। तीसरी बात, अगर आप व्यापार कर रहे हो तो वो विस्तार, वो फैलाव नहीं मिल पा रहा है जो वास्तव में मिलना चाहिए। यदि आप नौकरी कर रहे हो तो वो क्रेडिट, अगर वो ग्रोथ हम कहें तो नहीं मिल पा रहे हैं। एक सहजता से, एक सरलता से जो रास्ता मिलना चाहिए था वो नहीं मिल पा रहा है, जबकि इसमें एक शानदार त्रिकोण भी बन रहा है और यहाँ पे भी एक शानदार त्रिकोण बन रहा है। तो कहीं ना कहीं आने वाले समय में ज़बरदस्त फायदा आपको मिलेगा अगर आपके शारीरिक चक्कर सूर्य के चक्रों के साथ तालमेल में आ जाती है तो। बहुत सुंदर है। एक सूर्य क्रिया है, मैं उस सूर्य क्रिया को आपको दूंगा, जरूर करिएगा, आप उन्नत शिखर तक पहुंचेंगे और ऐसा कार्य करेंगे अपने देश में ही नहीं वरन विदेश तक आपकी कीर्ति फैलेगी, आपका नाम होगा, आपका यश होगा। और सबसे बड़ी चीज़, आपका बुद्ध पर्वत में विज्ञान की रेखाएं हैं। क्या होती हैं विज्ञान की रेखा, आपको पता है? यहाँ पे एक चीज़ देखिएगा, एक दो तीन चार पांच रेखाएं, पांच रेखाएं बहुत कम हथेली में होती हैं, श्रेष्ठ कही जाती हैं, बल्कि अति श्रेष्ठ। ये विज्ञान की रेखाएं हैं। उच्च कोटि का बुद्धिमान, ज्ञानवान और लेखन की क्षमता ऐसे लोगों के अंदर होता है। ऐसे लोग ही अपने जीवन काल में किताब लिख लेते हैं, ऐसे लोग ही अपने जीवन काल में कई सारी किताबों की रचना करते हैं। ये कह रहे हैं कि आप अपने जीवन काल में परिवार समाज से हटकर कुछ अलग करेंगे।
जिसके चलते आपको पीढ़ी दर पीढ़ी याद रखा जाएगा। और ऐसे ज़्यादातर जो लोग होते हैं, वैज्ञानिक होते हैं, अनुसंधान करने वाले होते हैं, अनुसंधान जो कार्य करते हैं, खोजी प्रवृत्ति वाले ऐसे व्यक्ति होते हैं। जितने भी वैज्ञानिक हैं या इससे संबंधित लोग होते हैं ना, उनकी हथेली में ये रेखाएँ स्पष्ट और सहज रूप से देखने को मिलती हैं। ऐसा ही व्यक्ति समाज से, परिवार से हटकर कुछ ऐसा कर लेता है कि पीढ़ी दर पीढ़ी ये व्यक्ति याद रखा जाता है, तो वो क्षमता भी आपके अंदर है। यहाँ पे ये विज्ञान की रेखाएँ कह रही है। दूसरी बात, आपका अगर हम यहाँ पे बुद्ध देखें, ये बहुत सुंदर अवस्था में है। यहाँ पे ये फैला फूला हुआ है। छोटा काम भी करेंगे ना, नेम और फेम पाने की इच्छा बहुत तीव्र आपके अंदर रहेगी। दूसरी बात, ये जितना सुंदर होता है, खूबसूरत दिखाई देता है, व्यक्ति की त्वचा भी उतनी ही खूबसूरत होती है। व्यक्ति बहुत सुंदर होता है, चाहे वो स्त्री हो या पुरुष हो, क्योंकि ये पैकेजिंग का मालिक है। दूसरी बात, जब आपका सूर्य शनि अच्छी स्थिति में आ जाएँगे तो निश्चित है आप आने वाले समय में इस बुध की वजह से, इस मरकरी की वजह से जिस काम में हाथ डालेंगे उसमें पूरी सफलता अर्जित करेंगे। हर तरह की परिस्थितियों को भली भांति समझने वाला आपका व्यक्तित्व रहेगा। योजना बनाकर ही चलना आपका गुण हो जाएगा और जो भी कार्य आप प्रारंभ करेंगे, शुरू करेंगे, उसे अधूरे में नहीं छोड़ेंगे बल्कि पूरा करेंगे। और जिस प्रकार से खूबसूरती एक रंगत लिए हुई है, एक सुंदर रूप से पुष्ट आपका यहाँ पे बुद्ध दिखाई दे रहा है। ये कह रहा है कि मनोवैज्ञानिक के क्षेत्र में आपको माहिरता हासिल होगी। सामने वाले व्यक्ति को किस प्रकार से प्रभावित करना है, ये गुण आपके अंदर बहुत ज़्यादा आ जाएँगे। वाणी जो है मिठास भरी वाणी होगी, शहद सी मीठी वाणी। अपने को व्यक्त करने की क्षमता रहेगी, किसके सामने कैसे बोलना है, कब अपनी बात को कहना है और किस हिसाब से कहना है, किस ढंग से कहना है। और एक सम्मोहित करने वाली वाणी, एक आकर्षित करने वाला चेहरा और एक मैनेजमेंट करने वाली मानसिक शक्ति आपके अंदर होंगे, जिसके कारण जीवन में सफलता के स्तर को छुएँगे और सर्वोच्च उन्नत शिखर को प्राप्त करेंगे। ये आपकी हथेली में दिखाई दे रहा है। इससे ज़्यादा और क्या चाहिए और क्या गुण चाहिए? कुछ नहीं चाहिए होता है। दूसरी सबसे अच्छी चीज़ और भी दिखाई दे रही है। अगर यहाँ पे जो है शानदार तरीके से देखते हैं हम, यहाँ पे आपकी जो है इस तरह से जा रही है ये रेखा।
और आचार्य बृहस्पति से मिलन कर रही है, ये भी बहुत अच्छी है। स्वार्थी नहीं होता है ऐसा व्यक्ति, बल्कि सबके लिए सोचने वाला होता है, विद्वान होता है, बुद्धिमान होता है, तेजस्वी होता है, हृदय की गहराई से प्रेम करने वाला होता है। जो इनका साथ थोड़ा भी निभाता है, अंत तक ये व्यक्ति उनका साथ निभाते हैं। स्वाभिमानी होंगी, लेकिन स्वाभिमान में अभिमान का पुट भी आएगा। निर्मल हृदय का व्यक्तित्व आपका रहेगा। देखिएगा, ये रेखा कह रही है कि छियालीसवें वर्ष से पैंतालीसवें वर्ष के थोड़ा बाद से आप चाहे व्यापार करें, नौकरी करें, कोई और भी काम करें, समाज में एक श्रेष्ठ, एक लग्जरियस जीवन व्यतीत करेंगे, ये निश्चित है। और ये रेखा जो मस्तिष्क रेखा से शनि की तरफ यूँ जारी है, ये जीवन काल में थोड़ी उदासी तो रखती है, लेकिन ऐसा जो भी व्यक्ति होता है खोजी प्रवृत्ति का होता है, उच्च कोटि का खोजकर्ता और रिसर्चर ऐसा व्यक्ति होता है, तो कहीं ना कहीं अपने क्षेत्र में उच्च कोटि की रिसर्च करेंगे और उच्च कोटि के जो है रिसर्चर कहलाएंगे। ये भी आपकी हथेली बता रही है। सुंदर है। हमने सभी लकीरों के बारे में लगभग जान लिया है। अब थोड़ा आगे और कहते हैं। देखिए थोड़ा सा जो है यहाँ पे अगर सुंदर रूप में हम देखते हैं तो आपका जो अंगूठा है, ये अंगूठा बहुत कुछ कहता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। स्पष्ट तरीके से देखिए छियालीसवें वर्ष से अंगूठा क्या कह रहा है। एक तो अंगूठा सेकंड पोरवा कह रहा है कि देखिएगा जल्दबाजी में निर्णय न लें, निर्णयों के कारण जो है आप अपना नुकसान कर सकते हैं, तो बड़ा सोच समझकर आपको डिसीजन लेना है। और भा-, भाग्य रेखा कह रहे हैं कि भावना के वशीभूत होकर डिसीजन न लें। अगर लेते हैं या जल्दबाजी में निर्णय लेते हैं तो स्वयं के विकास को अवरुद्ध कर लेंगे, स्वयं के डेवलपमेंट को अवरुद्ध कर लेंगे और फिर उस डेवलपमेंट को पाना, उस प्रोग्रेस को पाना मुश्किल हो जाएगा। तो इसका विशेष ध्यान रखें। लेकिन उसके बाद अगर आप सही से रहते हैं, एक रेखा ये है, एक रेखा ये है, एक रेखा ये, एक कट, दो कट और तीन कट, तीन कट हैं और स्पष्ट हैं। और जब करियर और धन की रेखा स्पष्ट हो जाएगी, इस तरह से सीधी चली जाएगी, इसका मतलब है कि पैंतालीसवें वर्ष से या उसके बाद से अचानक जीवन में बहुत बड़ी तरक्की मिलेगी। ये अचानक जीवन में तरक्की को दिखा रहे हैं। धन है, प्रतिष्ठा है, मान सम्मान है, सभी चीज़ों में बढ़ोतरी होगी और फिर आपके अंदर निर्धनता कभी नहीं आएगी, गरीबता कभी नहीं आएगी। लेकिन आपके अंदर ईगो प्रॉब्लम जरूर आएगी, इससे आपको बचकर चलना है। लेकिन धार्मिकता भी आएगी, धर्म कर्म के कार्यों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेंगे। दान और पुण्य, इससे संबंधित चीजों में ये अंगूठा अच्छा दिखा रहा है। पैंतालीसवें वर्ष के बाद से धन के लिए आपका अंगूठा अव्वल किस्म का है। व्यवसाय इत्यादि चीजों को दिखा रहा है, व्यवसाय में बहुत बड़ी सफलता हासिल करेंगे, ये आपका अंगूठा कह रहा है। बहुत बड़ी सफलता आपका अंगूठा कह रहा है कि हासिल करेंगे। अब चलते हैं आपके ग्रहों पे। शुक्र का ग्रह देखा जाए तो शुक्र आपका बहुत सुंदर है, अच्छा खासा है और ये जीवन में आकर्षण है, सौंदर्य है, वासना है और प्रेम के महत्व को दिखाता है। आप हर कार्य औरों के बजाय बहुत नाजुकता से करेंगे, खूबसूरती के साथ करेंगे, लेकिन आपके अंदर थोड़ा दयालुपन, उदार दिल और खुले दिल से खर्च करने वाला स्वभाव रहेगा, व्यक्तित्व आपका रहेगा। हाँ, मजबूत स्थिति में है, सुंदर स्थिति में है। करियर और धन की रेखा के सुंदर होने पर निश्चित रूप से आपके पास ग्लैमर होगा, चमक होगी, नाम यश होगा, चकाचौंध रहेंगे। ये आपका जो है शुक्र का पर्वत यहाँ पे कहता हुआ नजर आ रहा है। अभी बहुत सारी रेखाएं इसमें भरी पड़ी है और यहाँ पे उठा हुआ है, थोड़ा मानसिक परेशानी देता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। वर्तमान समय में किसी चीज़ को लेके बहुत ज़्यादा सोच भी रहे हैं, चिंता भी कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा मेहनत परिश्रम करने के बाद भी पूर्णता हासिल नहीं है, ये भी दिखा रहा है। और जो सुख वास्तविक मिलना चाहिए था उस सुख में भी थोड़ी कमी है। मंगल का हिस्सा देखें, दोनों मंगल जो है अच्छे खासी कंडीशन में है, पराक्रम बहुत अच्छा है, एनर्जेटिक स्वभाव है, लेकिन कभी कभार जो है थोड़ा गुस्सा जल्दी आ जाता है। यहाँ पे अगर हम इस क्षेत्र को देखें, ये अभी नॉर्मल भाग में है, लेकिन आने वाले समय में आपको जो है अच्छे फल प्रदान करेगा, ये बता रहा है। हाँ, थोड़ा शनि जो है उत्तम स्थिति में नहीं है, जिसके कारण कई बार दुखी हो जाते हैं, कामों में अड़चन आ जाती है और जीवन में सब कुछ होते हुए भी खुशियों में कमी ये दे रहा है। भाग्य का उतना सहयोग, उतना साथ नहीं मिल पा रहा है जितना वास्तव में मिलना चाहिए। हाँ, चंद्रमा देखें, देखें चंद्रमा भी अभी ठीक नहीं है, थोड़ा मन को गड़बड़ रखे हुए है। शुक्र के साथ मिलकर थोड़ी मानसिक परेशानी दे रहा है, कभी-कभी भावुकता ज़्यादा दे देता है, इमोशनली थोड़ा परेशान हो जाते हैं और इसके कारण मन अच्छा नहीं रहता है।
और कहीं ना कहीं नींद आने में भी दिक्कतों का हो सकता है सामना करना पड़ता हो, इस चीज़ की ओर ये दिखाई दे रहा है। कुल मिला के बात करें, अभी पैंतालीसवें वर्ष तक कहीं ना कहीं हथेली में स्टेबिलिटी नहीं दिखाई दे रही है, लेकिन पैंतालीसवें वर्ष के बाद बहुत सुंदर चीज़ें दिख रही हैं। हाँ, फिर भी मैं उपाय दूंगा, क्रियाएं दूंगा, वो अगर आप करती हैं तो निश्चित रूप से ये मानेंगे छः से आठ महीने के बाद आपको सुंदर परिणाम देखने को मिलने लगेंगे। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।